हेलो, गूड आफटनून, वेलकम तू माई चैनल आस्ता एललबी एड हैपी इंटरनेशनल योग डे अगर आपने अभी तक अपने लाइफ में योग को अपने लाइफ का पार्ट नहीं बनाया है तो आज से ही बना लीजिए पूरे दिन में एक या दो घंटे निकाल कर योग जरूर करें तो चलिए मैं आज आपको इस योग डे पर बताने जा रहे हूँ glowing skin पाने के tips गर्मियों में glowing skin पाने के लिए आपको कौन से drinks पीने चाहिए गर्मियों में जब आपकी skin dehydrate महसूस होती है तो आपको केबद एक ही चीज़ करनी है कि आप खूब सारा पानी पीए क्योंकि आप चाहें जितने मॉस्चराइजर्स और सीरम्स चहरे पर लगा लें लेकिन अगर आपका शरी अंदर से hydrate नहीं रहेगा तो आपकी जो skin है वो भी सियादपन नजर नहीं आएगी पुदीना अदरक और ग्रीन टी लैमिनिट समर बेरी स्मूधी नारियर पानी और फल तो सबसे पहले पुदीना अदरक और ग्रीन टी लैमिनिट की बात करते हैं पुदीने वाले ड्रिंक आपके शरील को ठंडा रखने का काम करते हैं और आपको अंदर से ताज़की का ऐसास भी कराते हैं अद्रक में रहत पहुचाने के गुण होते हैं जब इन दोनों सामेग्रियों को मिलाया जाता है तो ये स्किन के लिए बहुत ही effective होता है और आपकी स्किन को बहुत ही beautiful और glowing बना देता है ये कैसे बनाते हैं दो बड़े glass में पहले आप पानी को उबालें उसमें चार green tea bags डालें अब आदा कप कटे हुए ताजे पुदीने के पत्ते और थोड़ी के ताजा कटी हुए अद्रक इस mixture को आदे घंटे तक भाप में रखें और फिर छान कर एक बड़े पीचर में डालें इसमें आना कप नीभू का रर्स और दो गलास पानी मिलाकर फ्रिज में धंडा होने के लिए रख दें जब भी आपको प्यास लगे तो आप इसे थोड़ा-थोड़ा करके पी सकती है इस्ट है summer berry smoothie गर्मियों की मौसम में मौसमी फलो की बाहर होती है और निकी smoothie बनाकर आप खुद को स्वाधिस तरीके से हाइडरे टरक सकती है यह smoothie स्वाध भरी तो होती ही है पर इसमें आपकी skin को ग्लो देने वाले भी गुड़ होते है तो यह कैसे बनाया जाता है आपको जितनी भी तरह की berries पसंद हो जैसे blueberry, strawberry, strawberry, शेह तूस, raspberry एक्सट्रास उन्हें blender में डाल कर थोड़ा सा करम साग यानि की kale एक tablespoon दही या दून और एक tablespoon सहट डाले अब इसे अच्छी तरह से blend करें और छान कर सर्फ करें अब next है नारियल पानी और फल नारियल पानी ये जैसे की summer में बहुत ही effective होता है वोई भी ऐसी चीज जिसकी याद गर्मियों के आते ही चली आती है तो वो है नारियल पानी ये तो सिर्फ ताजी की बरा होता ही है बलकि बहुत रहत और और औराम पहुचाने वाला भी होता है साथ ही इसे पीते ही आपकी सोचा में तुरंथ ही चमाका जाती है और ये सेंट एंड को भी दूर करता है ये कैसे बनाया जाता है आदा कप नारियल पानी में दो पकी वे frozen केले एक कप कटा हुआ पाइनेपल एक कप कटा हुआ आम दो कप पालक या करमसाग यानि केल और आदा एवोकेटों मिलाएं इन सभी सामेगियों को ब्लैंड करें और छान करें कंटेनर में भड़ ले यदि आपको ये ज़्यादा गाड़ा लग रहा हो तो इसमें आप थोड़ा सा नारियन पानी के लिए ये थे तीन ड्रिंग्स आप वीडियो देखने के बाद जरू ट्राइ करेंगे साथ ही साथ योग भी करें और अच्छी नीन लें अच्छी नीन लेने से भी बहुत फाइदा होता है तो मिलते हैं ऐसे ही किसी इंट्रेस्टिंग टीप्स के साथ अपनी नेक्स वीडियो में थैंक यू सो मच